हेलो दोस्तों, vedic home remedies में आपका स्वागत है। आज हम आपको bladder यानी मूत्राशय में होने वाले कैंसर को लेकर कितनी अवेयर हैं आप? महिलाएँ ब्रेस्ट कैंसर, स्तन कैंसर या सर्वाइकल कैंसर यानी कि गर्भाशय का कैंसर की तुलना में मूत्राशय के कैंसर पर अधिक ध्यान नहीं देती। आपको bladder कैंसर के लक्षणों के बारे में अवश्य ही पता होना चाहिए, विशेष रूप से महिलाओं को। बहुत से लोग सोचते हैं कि मूत्राशय का कैंसर केवल वृद्ध लोगों को ही होता है। हालाँकि रिपोर्ट से यह पता चलता है कि महिलाओं को bladder कैंसर का पता इसकी एडवांस स्टेज पर ही पता चलता है। यदि आपको पह, पहले से इन्हीं लक्षणों के बारे में जानकारी होगी तो आप इसका जल्दी पता लगा पाएँगे और इसका इलाज करवा सकेंगे। इस वीडियो में मैं आपको मूत्राशय के कैंसर के लक्षणों के बारे में बता रही हूँ। कभी-कभी जब मूत्राशय के कैंसर का लक्षण पहली बार दिखाई देता है, तब यह शरीर के अन्य भागों तक फैल चुका होता है। यदि कैंसर फेफड़ों तक पहुँच जाता है तो सांस लेने में तकलीफ होती है या कफ होता है। यदि यह लीवर तक पहुँच जाता है तो इसके कारण बहुत अधिक पेट दर्द होता है। यदि यह हड्डियों तक फैल जाता है तो इसके कारण हड्डियों में दर्द या फ्रैक्चर भी हो सकता है। अतः महिलाओं में bladder के कैंसर के लक्षणों के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। यूरिन में ब्लड का आना, कई महिलाएँ इस लक्षण की ओर ध्यान नहीं देती क्योंकि वे इसे मेनोपॉज या मासिक धर्म से इसे जोड़ती हैं। यदि आपको यूरिन में ब्लड दिखाई दे तो आपको तुरंत ही डॉक्टर को दिखाना चाहिए। दूसरा है यूटीआई जैसे लक्षण। bladder के कैंसर के बहुत से लक्षण यूटीआई के समान ही होते हैं। लक्षणों की समानता के कारण कभी-कभी आप इसे यूटीआई ही समझ लेते हैं। अतः भले ही यूटीआई के लक्षण हो, हम आपको यह सलाह देंगे कि आप अपनी मेडिकल जांच अवश्य ही करवाएँ। यह महिलाओं में bladder कैंसर का मुख्य लक्षण है। तीसरा है अकारण ही दर्द का होना। bladder कैंसर के साथ दर्द जुड़ा होता है। यह दर्द शरीर के पिछले भाग में, पेट में या श्रोणि में हो सकता है। यदि कैंसर मरीज की हड्डियों तक पहुँच जाए तो मरीज को कभी-कभी हड्डियों में भी दर्द होता है। यह bladder कैंसर का भूख का कम होना। यदि कैंसर बढ़ चुका है या फैल चुका है तो भूख नहीं लगती, कैंसर का आम लक्षण है। आपका वजन कम होने लगता है और अक्सर थकान होती है।
पांचवा है धूम्रपान। यदि कोई लक्षण नहीं है, परंतु शोध से पता चला है कि लगभग 50 परसेंट लोग जिन्हें bladder का कैंसर होता है, वे धूम्रपान के आदी होते हैं। bladder कैंसर के होने का यह एक मुख्य कारण हो सकता है। bladder कैंसर होने का यह एक मुख्य कारण हो सकता है। अतः दुष्परिणामों को टालने के लिए तुरंत ही यह आदत छोड़ देनी चाहिए। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें और मेरी आने वाली नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.